सभी साथियों को जय हिंद। वे सभी साथी जो सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत बड़ा अपडेट है यहाँ पर। बता दूँ कि रेल बता दूँ कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने अपना वैकेंसी निकाल दिया है। आपको अगर रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में जॉब करना चाहते हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा मौका है। आपको बता दूँ कि ministry of railway railway board द्वारा आपको यहाँ पर कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकाली गई है। जी हाँ, हम डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, उससे पहले आपको बता दूँ कि आपके नौकरी से रिलेटेड जितने भी अपडेट होते हैं सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिया जाता है। तो अगर आप हमारे चैनल Kaushik G.S Academy से नहीं जुड़े हैं तो फटाफट हमारे चैनल से आप जुड़ जाइए। हमारे चैनल Kaushik G.S Academy को सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरे डिटेल में देखती है, बहुत बड़ा खुशखबरी है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा कांस्टेबल सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी जारी की गई है। आप देख सकते हैं सब procedure for the recruitment of sub inspector and constable आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। यहाँ पे कितना वैकेंसी वो आप देख सकते हैं। The current round of recruitment is being done for filling up vacancies of 2000 in the rank of constable. जी हाँ, 2000 कांस्टेबल के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, साथ में 250 in the rank of sub inspector और सब इंस्पेक्टर का 250 सीट है। साथ में ये भी कहा गया कि number of vacancy will be filled shall be decided by the ministry of railway from time to time. जी हाँ, यहाँ पे वैकेंसी आगे बढ़ भी सकता है क्योंकि आगे डिसाइड में चेंजिंग आ सकता है। साथ में आप देख सकते हैं instruction of the government of for introduction and maintenance of post based roster shall be scrupulously follow while determining the category wise vacancy. जी यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसी को यहाँ पे डिटरमाइंड किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ten percent of vacancy shall be reserve for ex serviceman. यहाँ पे दस परसेंट एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व किया, पंद्रह परसेंट वैकेंसी वुमेन के लिए यहाँ पे रिजर्व है और sub para and will be in the nature of horizontal reservation. यहाँ पे अलग अलग रिजर्वेशन दिया गया। साथ में आपको बता दूँ कि यहाँ पे आपका रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है, पहला फेज में आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन हो और आपका लास्ट फेज जो होगा वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को होगा। जी हाँ, थोड़ा यहाँ पे एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। तो सब इंस्पेक्टर का आप देख सकते हैं कि कम से कम मिनिमम एज 20, यहाँ पे 20 वर्ष रखा गया है और मैक्सिमम एज 25 ईयर। और कांस्टेबल के यहाँ पे देख सकते हैं टेंथ पास होना चाहिए, ग्रेजुएट यहाँ पे सब इंस्पेक्टर के लिए ग्रेजुएट होना चाहिए और कांस्टेबल टेंथ पास होना चाहिए, है ना। और कांस्टेबल के लिए मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम एज 25 साल रखा गया है। जी हाँ, इसके अलावा बता दूं आपको कि एससी और एसटी को पाँच वर्ष की छूट दी गई, ओबीसी को तीन वर्ष का छूट दिया गया है। साथ में candidate who had originally been domiciled in the union territory of Jammu Kashmir Ladakh during the period of first January 1980 to thirty first December 1989, इन्हें भी पाँच ईयर का जनरल जनरल ईडब्ल्यूएस को पाँच वर्ष का, ओबीसी को आठ वर्ष का और एससी एसटी को दस वर्ष का छूट दिया गया है। जी बहुत बड़ा न्यूज़ है। जहाँ तक हम हाइट की बात करें तो देख सकते हैं जनरल ओबीसी के लिए 165 सेंटीमीटर, एससी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर है यहाँ पे, और फॉर गढ़वाली, गोरखा, मराठा इन इन लोगों के लिए 163 सेंटीमीटर रखेगा। फीमेल की वही बात करें तो जनरल ओबीसी का 157 सेंटीमीटर, एससी एसटी को 152 सेंटीमीटर और गढ़वाली, गोरखा, मराठा को 155 सेंटीमीटर। यहाँ पे चेस्ट की बात करें तो जनरल ओबीसी का 80 सेंटीमीटर, एससी एसटी का 76.2 सेंटीमीटर और बाकी सबका 80 सेंटीमीटर है। एक्सपेंड करने के बाद जनरल ओबीसी पचासी सेंटीमीटर, यानी पाँच पाँच सेंटीमीटर सभी को क्या करना है, फुलाना है चेस्ट को। इसके अलावा देख लेते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब इंस्पेक्टर के लिए 90 मिनट का समय होगा, 120 प्रश्न होंगे, जनरल अवेयरनेस के 50, अर्थमेटिक के 35 और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का 35 प्रश्न होंगे। साथ में आप कांस्टेबल का देख सकते हैं, इसके भी 90 मिनट इन्हें भी दिए जाएंगे। नंबर और क्वेश्चंस इनके भी 120 होंगे, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन होंगे, अर्थमेटिक के इनके पास भी 35 होंगे और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का इनके पास भी 35 प्रश्न होंगे। सिर्फ लेवल का अंतर होगा, आप ध्यान में रखिएगा। तो ये आपका यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन हो गया और कितना टाइम दिया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीईटी के लिए आपके क्या है, सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पे छः मिनट तीस सेकंड में 1600 मीटर कवर करना होगा। उसके अलावा लॉन्ग जंप बारह फीट और हाई जंप तीन फीट नौ इंच है सब इंस्पेक्टर के लिए। सब इंस्पेक्टर फीमेल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि चार मिनट में 800 मीटर रनिंग कंप्लीट करना है, लॉन्ग जंप नाइन फीट और हाई जंप तीन फीट है। कांस्टेबल के वहीं पे देख सकते हैं पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में 1600 मीटर कंप्लीट करना है जो मेल है उनके उन्हें। और साथ में यहाँ पे देख सकते हैं कि चौदह फीट लॉन्ग जंप और चार फीट हाई जंप करना है। इसके अलावा कांस्टेबल फीमेल के लिए आप देख सकते हैं तीन मिनट चालीस सेकंड में 800 मीटर कंप्लीट करना है running, nine feet long jump और हाई जंप तीन फीट है। तो ये आप देख लीजिए। तो लगभग जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सभी हमने बता दिया कि क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या प्रोसीड्यूर है इसका, क्या-क्या एलिजिबिलिटी है। तो आप अगर तैयारी कर रहे हैं रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में आपको अगर जाना है, क्योंकि बहुत अच्छा मौका है आपके लिए, तो आप फटाफट इस फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा और तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। बहुत बड़ा सुनहरा मौका है आप सभी के लिए। और आपको बता दूं कि आपके जॉब से रिलेटेड जितने भी अपडेट होते हैं सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिया जाता है। तो अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो फटाफट Kaushik G.S Academy को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए यह चैनल काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।